आई ऑफ वर्ल्ड में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला, बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट लेके आया हूँ, जिसका नाम है सिंगोनियम या एरोहेड। किसी भी प्लांट की रिक्वायरमेंट, उसे कैसे उगाया जाए, उसे कैसे उसकी देखभाल की जाए, उसके जानने के लिए हमें उसकी इंट्रोडक्शन पता होनी चाहिए। तो ये एक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला प्लांट है, तो आपको पता ही है रेन फॉरेस्ट में बहुत ज़्यादा रेन होती रहती है, मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है और उसकी सॉइल जो है बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर वाली होती है। इसे गमले में प्लांट करना बहुत ही आसान है। इसके लिए आप इसकी कटिंग ले सकते हैं, कटिंग से ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो सकता है। लेकिन कटिंग लेते समय एक चीज़ का ध्यान रखिए कि उसमें एक दो एरियल रूट ज़रूर होनी चाहिए। एरियल रूट वाली कटिंग, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने एक छोटे गमले में इसको प्लांट किया है। अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि इसकी मिट्टी कैसे तैयार की जाए, तो इसकी मिट्टी तैयार करना बहुत आसान है। आप बराबर मात्रा में सॉइल लीजिए, गार्डन सॉइल, और उसमें कोकोपीट मिलाइए और उसमें ऑर्गेनिक मैटर, खाद, देसी खाद जिसे कहते हैं, वो आप मिला दीजिए और इन तीनों के मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स करके गमले में डालिए और गमले में सुराख करना ना भूलें, क्योंकि उससे एक्स्ट्रा पानी जो होगा वो निकल जाएगा। अगर वाटर लॉगिंग होगी तो ये प्लांट मर जाएगा। अदरवाइज़ इस प्लांट की बहुत ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती। इसमें ह्यूमिडिटी बहुत अच्छी रखिए, इसको समय-समय पर पानी देते रहिए और इसे आप इंडोर भी रख सकते हैं, क्योंकि ये एक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला प्लांट है। तो रेन फॉरेस्ट में इसके ऊपर बहुत घनी कैनोपी होती है बड़े-बड़े पेड़ों की, जिससे इसको बहुत कम धूप और बहुत कम रोशनी में भी ये ज़िंदा रह सकता है। ये बहुत अच्छा ऑक्सीज-, ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है, घर, घर की खूबसूरती भी बढ़ाएगा और बहुत ही कम केयर इसको चाहिए। इस, अगर इसे रेगुलर पानी मिलता रहे और समय-समय पर इसे आप ऑर्गेनिक खाद देते रहें तो ये कभी भी नहीं मरेगा, ये बहुत अच्छा ग्रो करेगा। इस प्लांट के साथ एक सावधानी रखने की ज़रूरत ये है कि इसकी जो पत्तियां होती हैं उनमें कैल्शियम ऑक्सलेट होता है और कैल्शियम ऑक्सलेट बहुत ही जहरीला पदार्थ है। अगर इसकी पत्तियों का रस स्किन पे लग जाए या आंखों में चला जाए तो ये छाले कर सकता है और बहुत नुकसान कर सकता है। अतः इसको हैंडल करते समय बहुत सावधानी रखिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे वीडियोज़ लगातार डालता रहता हूं और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए। शुक्रिया, धन्यवाद।